मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लोग Hindi 1st के पाठ तेरह सरस्वती पाठशाला का अध्ययन करने जा रहे हैं। बच्चों, इस पाठ के अंतर्गत जो लेखक हैं डॉक्टर राम विलास शर्मा, वे अपनी प्रारंभिक शिक्षा काल को याद करते हुए हमें बताते हैं, चूँकि जब उनकी प्रारंभिक शिक्षा थी उसमें ब्रिटिश शासनकाल था और हमें इस प्रकार से वे अपनी प्रारंभिक शिक्षा के माध्यम से ब्रिटिश शासनकाल की ओर ले जाते हैं। ब्रिटिश शासनकाल में क्या होता था ये हमें जानकारी देते हैं। ब्रिटिश शासनकाल तो था ही, लेकिन उस समय असहयोग आंदोलन था और लोगों में स्वदेशी अभियान जो था वो चरम सीमा पर था। यानी स्वदेशी जो देश में बनी हुई, अपने देश में बनी हुई चीज़ें हैं उसको स्वीकार करके और ब्रिटिश ब्रिटिश सामान जो है उसको बहिष्कार करना, यह सब चरम सीमा पर था। तो लेखक अपने प्रारंभिक शिक्षा के आधार पर हमें अपने सरस्वती पाठशाला के बारे में बताते हैं, परिचित कराते हैं। उस समय उनकी जो पाठशाला थी वो सरस्वती पाठशाला थी, उसका नाम सरस्वती पाठशाला था, जिसमें लेखक ने अध्ययन किया है। उस सरस्वती पाठशाला में कैसे अध्ययन किया जाता था और वहाँ पर कैसे कैसे लोग आते थे, इससे हमें परिचित कराया है। इसके साथ ही वह ये भी बताते हैं कि उस समय जो शिक्षक थे, उनके जो शिक्षक थे, उन्हें हमेशा विकास की ओर और राष्ट्रवादी सोच की तरफ विकसित करने के लिए प्रेरित करते थे। लेखक के इस सरस्वती पाठशाला में एक बार महात्मा गांधी जी आए थे। इस प्रकार से महात्मा गांधी के साथ उनकी कैसे वार्तालाप हुई, ये सभी बताते हैं। यह जो पाठ है सरस्वती पाठशाला, यह झांसी का है, मतलब झांसी में उनकी सरस्वती पाठशाला थी। तो सबसे पहले वो झांसी से हमें परिचित कराएँगे कि झांसी में उनका पाठशाला कहाँ पर स्थित है। तो चलिए इस सरस्वती पाठशाला से हमें ब्रिटिश शासन के बारे में भी कुछ जानकारी मिलेगी और असहयोग आंदोलन के साथ स्वदेशी जो अभियान था, यानी स्वदेशी अभियान में क्या होता था और कैसे विदेशी सामानों का बहिष्कार किया जाता था, इसकी जानकारी मिलेगी। तो बच्चों, हम सभी पाठ का अध्ययन करते हैं।
पाठ तेरह, सरस्वती पाठशाला। झांसी के मोहल्ले बहुत दूर दूर बसे हुए थे, शहर, सीपरी बाजार और सदर। लेखक ये बता रहे हैं कि जो झांसी के मोहल्ले थे वो तीन मोहल्ले थे, शहर, झांसी का जो शहर था, सीपरी बाजार और सदर, ये तीन मोहल्ले थे जो दूर दूर काफ़ी बसे हुए थे। झांसी का मुख्य और सबसे बड़ा मोहल्ला सदर है। किले से लगा हुआ यही पुराना शहर है, यानी जो झांसी का किला है उससे समीप में ये जो पुराना शहर सदर है वही पास में था। इसी में झांसी का सबसे बड़ा बाजार है। सदर फौजी छावनी से लगा हुआ मोहल्ला है। इसमें दो मील के फासले पर स्टेशन और सीपरी बाजार है। इन तीनों मोहल्लों से दूर थी हमारी सरस्वती पाठशाला। यानी लेखक ये बता रहे हैं कि झांसी के जो तीन मोहल्ले बहुत दूर दूर थे, शहर, सीपरी बाजार और सदर, इन सबसे जो दूर था उनका सरस्वती पाठशाला था। सरस्वती पाठशाला की दोनों तरफ सड़कें थीं और सामने जीवन शाह की टौरिया, टौरिया यानी जो छोटी पहाड़ी होती है या टीला, पत्थरों का टीला। तो वो कह रहे हैं कि उनके उनकी सरस्वती पाठशाला के दो तरफ सड़कें थीं और सामने ही टौरिया थी। पास ही झांसी का प्रसिद्ध किला था और सरस्वती पाठशाला के पास में ही जो किला था। स्कूल के सामने छोटा सा खेल का मैदान, कप, कमरों की छत खपरैल की, स्कूल के बड़े हॉल की छत भी खपरैल की। उनका जो सरस्वती पाठशाला था उसमें एक छोटा सा मैदान था और जो कमरों की छत थी वो खपरैल की थी। खपरैल के पहले होते थे छत, तो मिट्टी का मिट्टी का बना हुआ होता है तो उसी को खपरैल कहते हैं। तो मिट्टी के बने हुए खपरैल की उनकी छत थी और स्कूल स्कूल के जो बड़े हॉल थी उसका भी छत खपरैल का था। तो लेखक इसमें ये बता रहे हैं कि जो झांसी का मोहल्ला था, तीन शहर जो बसे हुए थे, शहर, सीपरी बाजार और सदर, उनसे उनका सरस्वती पाठशाला कितनी दूर पर था। सन 1920 में यहाँ तीसरे दर्जे में मेरा नाम लिखवाया गया था। लेखक कह रहे हैं कि सरस्वती पाठशाला में उनका नाम 1920 1920 में तीसरे दर्जे में यानी क्लास थर्ड में उनका नाम लिखवाया गया। तब जो सरस्वती पाठशाला थी, जब उस समय उनका नामांकन हुआ तो उनकी सरस्वती पाठशाला सरकारी थी या अर्ध सरकारी एक स्कूल था। लेखक एक दिन की घटना बता रहे हैं कि एक दिन स्कूल में मेडल बांटे जा रहे थे। वो मेडल तांबे या पीतल के बने हुए थे और उस तांबे और पीतल पीतल पर जॉर्ज पंचम की तस्वीर बनी हुई थी।
वो कहते हैं कि जब उन्हें भी मिला, उन्हें भी मेडल प्राप्त हुआ और तो वे अपना मेडल लेकर के अपने घर आए, लेकिन उनके जो बड़े भाई थे उन्होंने कोई भी प्रसन्नता नहीं व्यक्त की, यानी वो प्रसन्न नहीं हुए दिख रहे थे। जिन मास्टर साहब ने यह मेडल दिया था वो बोलते हैं कि मतलब जिनसे उनको मेडल प्राप्त हुआ, जिन मास्टर साहब ने, जिन अध्यापक ने उन्हें मेडल ये दिया, वो पूरे अंग्रेज भक्त थे। वो जो भी अंग्रेज का नियम था उसको ही मानते थे और हमेशा खूंखार मुद्रा में रहते थे, यानी वो बहुत ही डरावने और हिंसक मुद्रा में रहते थे। उस दिन जरूर मुस्कुराए थे। लेखक ये कह रहे हैं कि वो खूंखार मुद्रा में जरूर रहते थे, लेकिन जिस दिन मेडल बांटा गया था उस दिन उन्हें थोड़ा प्रसन्न दिखा गया। उस कुछ दिन के बाद ही सरस्वती पाठशाला बदलकर राष्ट्रीय सरस्वती पाठशाला हो गई, यानी कुछ दिन के बाद से उस सरस्वती पाठशाला का नाम बदल करके राष्ट्रीय सरस्वती पाठशाला रखा गया। एक दिन स्कूल के एक दिन स्कूल के मैदान में विद्यार्थी और शिक्षकों की सभा हुई और उसमें विदेशी कपड़े न पहनने की प्रतिज्ञा की गई। जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया कि इस पाठ के अंतर्गत लेखक हमें ब्रिटिश शासन की ओर ले जाते हैं और उससे परिचित कराते हैं। तो एक दिन स्कूल में विद्यार्थियों और शिक्षकों की एक सभा हुई, एक मीटिंग हुई, जिसमें ये बताया गया कि विदेशी कपड़ों को नहीं पहनना है, नहीं इस्तेमाल करना है और इस चीज़ की सबको प्रतिज्ञा दी गई। और एक छोटी सी होली जलाई गई जिसमें जिसके पास भी विदेशी कपड़े थे, विदेशी चीज़ें थी, वो सब लोगों ने उसमें जला दी। लेखक कहते हैं कि उनके पास भी एक टोपी थी और लेखक ने अपनी टोपी को उस होली में जला दी। पुनः वे कहते हैं कि जब वो घर आए तो उन्हें डांट पड़ी। जब उन्होंने अपनी टोपी जला दी तो उन्हें घर पर डांट पड़ी, लेकिन उनके जो बड़े भाई थे उनका समर्थन था, इसलिए उन्हें उतना नहीं डांटा गया। पाठशाला के राष्ट्रीय होने का अर्थ था सरकार के से संबंध विच्छेद। जब उस पास सरस्वती पाठशाला का नाम बदल करके राष्ट्रीय होगा तो राष्ट्रीय का अर्थ क्या है कि सरकार से संबंध विच्छेद, यानी जो अंग्रेजी सरकार थी, ब्रिटिश शासन थी, उससे संबंध जो थे वो अलग होना, इसीलिए उस पाठशाला का नाम राष्ट्रीय रखा गया। बहुत से पुराने शिक्षक चले गए वहाँ पर। जब इस पाठशाला का नाम रखा गया तो बहुत से पुराने शिक्षक थे, थे वो चले गए और कुछ नए शिक्षक भी आए।
गांधी टोपी पहनने वाले जितने शिक्षक हमारी पाठशाला में थे, उतने झांसी क्या दो चार जिलों के कुल स्कूलों में न रहे होंगे। वो कह रहे हैं कि गांधी जी गांधी जी की जो टोपी होती है वो पहनने वाले शिक्षक ज़्यादा थे। वो इतने ज़्यादा शिक्षक थे कि उतनी झांसी में क्या मतलब कोई और भी जिलों में नहीं रहे होंगे। एक बार गांधी जी आए। वो बोल रहे हैं कि उनकी पाठशाला में एक बार गांधी जी का आगमन हुआ और स्कूल के पड़ोस में एक बगल में एक बंगला था जिसमें गांधी जी को रखा गया। गांधी जी वहीं पर उनके ठहरने की व्यवस्था की गई और उस बंगले के स्वामी थे जिनका मतलब जो बंगला था वो उनके स्वामी लाल लाला गंगा सहाय थे। और लाला गंगा सहाय भी लेखक जो हैं उनके लेखक के जो पिता हैं उन्हीं के यहाँ मुनीम थे। लाला गंगा सहाय अंग्रेज भक्त ठेकेदार थे, अंग्रेजों के वो ठेकेदार थे। राय बहादुरी का खिताब भी उन्हीं उन्हें मिला था। वे सदर में रहते थे। वहीं बहुत से मकान और दुकानें थीं। कई किस्म के धंधे अंग्रेजों के संपर्क से होते थे, इसलिए गांधी जी को अपने बंगले में ठहराकर उन्हें सा, साहस का काम किया था। यानी उनके आ, उनके मकान में कई दुकानें थीं और वहीं पर अनेक प्रकार के धंधे भी चलते थे, इसलिए गांधी जी को भी वहीं पर ठहराया गया था। अब लेखक ये कह रहे हैं कि जब गांधी जी का आगमन उनकी पाठशाला में हुआ तो आ, क्या चीज़ें की गई। जब गांधी जी का आगमन उनकी पाठशाला में हुआ तो विद्यार्थियों से कहा गया सबको लाइन बनाने के लिए, मतलब सबको एक पंक्ति लगा करके आगे बढ़ने को कहा गया, मतलब धीरे धीरे लाइन लगा करके आगे बढ़ने को कहा गया। क्यों? क्योंकि गांधी जी का दर्शन मिले। वह जमीन पर दरी बिछाए हुए बैठे थे और गांधी जी दरी बिछा करके नीचे बैठे हुए थे। लेखक कह रहे हैं कि मतलब लेखक को जहाँ तक याद है, लेखक चूँकि बहुत छोटे थे, उनका नाम क्लास तीन में लिखवाया गया था, वो बहुत छोटे हैं, लेकिन उनको उस समय थोड़ा सा स्मरण है कि जब गांधी जी उनकी पाठशाला में आए थे तो उनके सर पर टोपी नहीं थी, वे पगड़ी पहने हुए थे। शाम को शहर शहर में उनका भाषण था। चूँकि गांधी जी आए थे इसलिए सरस्वती पाठशाला में जाने के बाद से उनका शाम को भाषण था और पिताजी उनके वहाँ पर ले गए। लेखक ये कह रहे हैं कि जब गांधी जी के लिए भाषण के लिए एक मंच बनाया गया था और सब लोग क्या थे, मंच के आसपास थे। लेखक जो थे वो मंच के बहुत करीब थे, उनके पिताजी उन्हें वहाँ पर ले गए थे। और जब लोगों को पता चला कि गांधी जी आए हैं और उनका भाषण है तो भीड़ बहुत ज़्यादा हो गई थी।
सरस्वती पाठशाला शहर में राष्ट्रीय चेतना का गढ़ थी। राष्ट्रीय चेतना का गढ़ थी, यानी कोई भी राष्ट्रीय काज होता था या फिर कोई भी आता था तो वहाँ पर, वहीं पर उसको ठहराया जाता था। एक बार वहाँ पर कांग्रेस का अधिवेशन भी हुआ था। कहाँ पर? राष्ट्रीय पाठशाला, यानी जो सरस्वती पाठशाला थी वहीं पर अधिवेशन। अधिवेशन मतलब होता है बड़ी सभा। जब बड़ी सभा को एक साथ बुलाया जाता है तो उसको बोलते हैं अधिवेशन। उसमें भारत के कोने कोने से बड़े नेता आए थे। उनका स्वागताध्यक्ष क्लिष्ट हिंदी के आचार्य चंडी प्रसाद हृदय थे। उनका छपा हुआ भाषण बांटा गया, जिनमें मैंने कई बार पढ़ा पर मुझे कुछ भी न समझ में आया। लेखक ये कह रहे हैं कि जो सरस्वती पाठशाला थी एक राष्ट्रीय चेतना की गढ़ हो गई थी, केंद्र हो गई थी। ब्रजभूषण लाल त्रिपाठी निश्चल कवि, नाटककार और अध्यापक थे। बोलिए सब प्रेम बार बार वंदे मातरम, उनका लिखा हुआ यह गीत प्रार्थना के रूप में सारे छात्र और अध्यापक गाते थे। वे मेरी कक्षा में न पढ़ाते थे, बड़े भाई को पढ़ाते थे। लेखक ये कह रहे हैं कि ब्रजभूषण लाल त्रिपाठी जो थे वो अध्यापक थे, लेकिन उनकी भाई की कक्षा में पढ़ाते थे, लेखक वो को वो नहीं पढ़ाते थे। त्रिपाठी जी ने आगे चलकर दसवें दर्जे में मुझे रामचरितमानस का अयोध्या कांड पढ़ाया था। लेखक कह रहे हैं कि जब मैं क्लास तीन में था तो उन्होंने मुझे नहीं पढ़ाया था, लेकिन जब वह क्लास दस में गए तब उन्हें रामचरितमानस का जो अयोध्या कांड है उसको उन्होंने पढ़ाया। करुणा से अवरुद्ध कंठ, आँखें छलछलाई हुई, घनी मूछों से ओठ कुछ कह, कहने का विलप विफल प्रयास करते हैं। लगता था इस त्रिपाठी जी स्कूल के कमरे में नहीं हैं, तुलसीदास के साथ भरत भरत और कौशल्या का साक्षात दर्शन कर रहे हैं। यानी जब जो उनके आचार्य थे, अध्यापक थे, जब उन्हें लेखक कह रहे हैं कि मुझे याद है कि जब वो रामचरितमानस का अयोध्या कांड पढ़ा रहे थे तो ऐसे लग रहा था जैसे वो कमरे में नहीं हैं। मतलब जब वह उसकी व्याख्या कर रहे थे अयोध्या कांड का, अयोध्या के बारे में वो बता रहे थे, तो ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे वो आ, कक्षा के कमरे में नहीं है, बल्कि तुलसीदास जी के साथ भरत और कौशल्या का साक्षात दर्शन कर रहे हैं। सरस्वती पाठशाला के एक अन्य अध्यापक रुद्र नारायण जी के बारे में भी में महान उपन्यासकार वृंदावन लाल वर्मा जी भी लिख चुके हैं। चंद्रशेखर आज़ाद के परम मित्र भगवान दास माहौर और सदाशिवराव जैसे क्रांतिकारी के शिक्षक पंजा लड़ाने में आचार्य नाटे कद के थे, लेकिन लंबी नुकीली नाक वाले मास्टर रुद्र नारायण हमें ड्राइंग पढ़ाते थे। यानी मास्टर रुद्र नारायण के बारे में बताते हैं कि उनकी जो नाक थी वो लंबी थी और उन्हें ड्राइंग पढ़ाते थे, यानी कला पढ़ाते थे।
उन्होंने रेखाओं से निराकार कला का अभ्यास न कराकर सीधे मनुष्य की आकृति के चित्र बनाना सिखाया। लेखक चूँकि अपने सरस्वती पाठशाला के बारे में बता रहे हैं, यानी उनके उनके शिक्षक कैसे थे, उन्हें, उन्होंने किस शिक्षक से अध्ययन किया, तो वो बताते हुए कहते हैं रुद्र नारायण जी के बारे में, उनके जो मास्टर थे रुद्र नारायण, उनके बारे में बता रहे हैं कि वो हमें ड्राइंग पढ़ाते थे, यानी वो लेखक को ड्राइंग पढ़ाते थे और वो रेखाओं से न बता करके सीधे मनुष्य की आकृति बनाना सिखाते थे। स्कूल के पास अच्छी काली मिट्टी थी, उसे हम हम लोग खोद लाते थे और वे हमें मूर्तियाँ बनाना सिखाते थे। हॉल में फर्श पर बैठकर हम लोग मूर्तियाँ बनाते थे और दीवारों पर टंगी हुई राष्ट्रीय नेताओं की तस्वीरें देखे जाते थे। इनमें से कुछ या अधिकांश मास्टर रुद्र नारायण की बनाई हुई तस्वीरें थीं। वो ये कह रहे हैं कि जब वो हमें तस्वीरें बनाना सिखाते थे तो हम लोग राष्ट्रीय नेताओं की तस्वीर बनाते थे। उसमें से जो भी दीवार पे तस्वीरें टंगी हुई थी वो कुछ मतलब अधिकांश तस्वीरें जो थी, ज़्यादातर तस्वीरें थी, वो मास्टर द्वारा ही बनाई गई थी। मास्टर साहब खेल कूद में बराबर साथ रहते थे। वैसे पढ़ने लिखने और खेल कूद में मुझे कोई विशेष अंतर न मालूम होता था। राष्ट्रीयता की लहर ने छात्रों और अध्यापकों के संबंध एकदम बदल दिए थे। अनुशासन की समस्या जैसी कोई चीज़ न रह गई थी। मतलब अनुशासन की जो समस्या थी वो ऐसा कोई भी चीज़ नहीं था। मास्टर रुद्र नारायण सामने जीवन शाह की टोरिया पर दौड़कर चढ़ना सिखाते थे, यानी जो मास्टर के साथ इनका जो वो था वो मित्रवत का था। इनके जो संबंध थे वो मित्रवत संबंध थे। कलाई पंजा लड़ने की शिक्षा देते थे। उनकी उंगलियाँ छोटी किंतु बेहद सख्त थीं। मैंने बाद में अनेक बार उनसे पंजा लड़ाया था। यानी जो शिक्षक और छात्र का जो संबंध होता है वो इसमें ये बताया गया है, यानी लेखक वो कह रहे हैं कि जो हम लोग का संबंध था वो एक मित्र जैसे हो गया था, क्योंकि उनके साथ वो क्या करते थे, पंजा भी लड़ाया करते थे। मालूम होता था फौलादी सिकंजे में हाथ फंस गया है। एक दिन मास्टर रुद्रनारायण मेरी बनाई हुई मिट्टी की एक मूर्ति देखकर बोले, तुम तो अभी से इतनी अच्छी मूर्ति बनाते हो, मालूम होता है कुछ दिन में हमसे भी अच्छी बनाने लगोगे। मास्टर जो रुद्र नारायण थे, एक बार लेखक ने मूर्ति बनाई और उनसे मूर्ति अच्छी बनी होगी, तब उन्होंने उस मूर्ति को देख कर के कहा कि तुम बहुत अच्छी मूर्ति बनाते हो और कुछ दिन के बाद ऐसा प्रतीत होता है कि तुम बहुत ही अच्छी मूर्ति बनाओगे। मैंने कहा ऐसा कभी न होगा। उन्होंने नहरन नहरन से किसी मूर्ति को कुदेर कर ठीक करते हुए कहा, मतलब उन्होंने किसी मूर्ति को जो आ, मतलब और भी मूर्ति की मूर्ति निर्माण के समय में अतिरिक्त मिट्टी जो खुरचने के काम आने वाली जो छुरीनुमा औजार होती है उसी को कहते हैं नरहन। तो उसी को कुदेर करके कहा उन्होंने, क्यों? मैंने उनकी चमकती हुई आंखों की तरफ देखा। प्रशंसा सुनकर मुझे अभिमान हो जाएगा, मैं घटिया मूर्ति बनाने लगूंगा, आप फिर भी बढ़िया बनाते रहेंगे। उन्होंने उसका उत्तर दिया, यानी लेखक ने ये कहा कि नहीं, मुझे अपनी प्रशंसा सुनकर अभिमान हो जाएगा और जिसके कारण मैं मूर्ति अच्छा नहीं बना पाऊंगा और आप हमेशा अच्छा मूर्तियां बनाते रहेंगे। मास्टर रुद्रनारायण ने वह घटना कई लोगों को खूब हंसते हुए सुनाई। उनकी वजह से मास्टर शब्द मेरे लिए मित्र का पर्यायवाची हो गया था। मित्र का पर्यायवाची हो गया था, यानी उनको, उनका जो संबंध था वो बहुत ही मित्रवत हो गया था। उनका घर एक म्यूजियम ही था जिसमें तरह तरह के चित्रों, मूर्तियों आदि की भरमार थी। लेखक ये कह रहे हैं कि मास्टर रुद्र नारायण का घर एक म्यूजियम जैसे था, क्योंकि म्यूजियम में क्या होता है, सारी चीज़ें एकत्रित हुई रहती हैं, जैसे चित्र, मूर्ति, ये सब। तो उनका जो घर भी था वो भी एक म्यूजियम के समान ही था। वहाँ पर मूर्ति, चित्र आदि रखे हुए थे। मास्टर रुद्रनाथ हमें अंग्रेजी पढ़ाते थे। कद में बहुत ही नाटे, किंतु पढ़ने में अत्यंत पढ़ाने में अत्यंत कुशल। उनकी लिखावट बहुत ही सुंदर होती थी। मैंने उन्हें विद्यार्थियों को झिड़कते देखा हो, उनकी याद नहीं। वे सरस्वती पाठशाला छोड़कर मैकडलन हाई स्कूल चले गए। अब वो मास्टर स्वरूप नाथ के बारे में बताते हैं कि वह उन्हें अंग्रेजी पढ़ाते थे और उनकी जो कद थी वह छोटी थी, लेकिन वो पढ़ाने में अत्यंत कुशल थे, यानी वो बहुत ही कुशलतापूर्वक पढ़ाते थे और उनकी जो हैंडराइटिंग थी, लिखावट थी, वो बहुत सुंदर थी। वो कहते हैं कि वो उन्हें याद नहीं है, लेकिन वो क्या हुआ था, एक बार सरस्वती पाठशाला छोड़ करके मैकडलन स्कूल में चले गए थे। जिस दिन स्कूल छोड़ रहे थे, लड़कों के मन बहुत उदास थे। लड़कों ने उनसे कहा, आप इस दूसरे स्कूल में मत जाइए, क्योंकि वह अंग्रेजी पढ़ाने में कुशल थे। इसलिए जब वह सरस्वती पाठशाला छोड़ करके जा रहे थे तो बच्चे बहुत उदास थे और बच्चों ने उनसे कहा भी कि आप स्कूल छोड़ कर के मत जाइए।
उन्होंने बड़े प्यार से सबको समझाया कि उन्हें मजदूर मजबूर होकर दूसरे स्कूल में जाना पड़ रहा है। हम लोगों को विश्वास था कि सबसे अच्छे खिलाड़ी हमारे स्कूल में हैं। हर नारायण और गंगाधर जहाँ गेंद फेंकने वाले हों, वहाँ किसी भी टीम का जीतना दुश्वार था। यानी वो क्या करते थे? खिलाड़ी थे, खेलते भी थे। हर नारायण और गंगाधर जो थे, वो अगर गेंद खेलते थे, मतलब अगर वो बॉल फेंकते थे तो उस टीम के लिए कोई भी और नहीं जीत सकता था। हर नारायण शहर के सबसे तेज दौड़ने वालों में थे। गेंद फेंकने के पहले सिर्फ तीन डग दौड़ते थे और इतने जोर से फेंकते थे कि खेलने वाला अजनबी होने पर अचकचा जाता। गंगाधर धीरे फेंकते थे, लेकिन खिलाड़ी के पैर के पास गेंद तिरछी होकर विकेट से टकरा जाती थी। यानी हर नारायण और गंगाधर जब आ, उनके अलावा कोई भी गेंद फेंकने में माहिर नहीं था। लहीम शहीम आकार वाले भीम प्रताप सिंह यथा नाम तथा गुण फुटबॉल के बहुत अच्छे खिलाड़ी थे। लहीम शहीम आकार वाले भीम प्रताप सिंह, यानी भीम, क्योंकि भीम जो नाम से पता चल रहा है कि जो कैसे होंगे, इसलिए लेखक कह रहे हैं कि लहीम शहीम, उनका जो उनको लहीम और शहीम बोल रहे हैं, यानी लहीम शहीम का अर्थ ही होता है हट्टे कट्टे आकार वाले भीम प्रताप सिंह यथा नाम तथा गुण फुटबॉल के अच्छे खिलाड़ी थे। फुटबॉल के जो अच्छे प्लेयर थे, अच्छे खिलाड़ी थे, वो कौन थे? भीम प्रताप सिंह, जो कि हट्टे कट्टे थे। सदर बाजार से सरस्वती पाठशाला दूर थी, करीब मील भर। सड़क का रास्ता ज़्यादा लंबा था। किले के पास पहाड़ी के ऊपर से कच्ची पगडंडी का रास्ता कुछ छोटा था। मैं अक्सर नंगे पैर स्कूल जाता था। झांसी की बजरी के पैरों को प्रिय लगती थी। स्कूल के ध्यान में रास्ता मालूम न होता था। लेखक कह रहे हैं कि जो सदर बाजार थी, उन्होंने बताया कि पहले कि सदर जो उनकी पाठशाला थी, सरस्वती पाठशाला, वो सिपरी बाजार, सदर और शहर से थोड़ी दूर पर थी, इसलिए वह स्कूल पैदल ही जाते थे और नंगे पैर जाते थे। स्कूल के ध्यान में रास्ता भी उन्हें मालूम न होता था कि कितनी दूरी पर है। संभवतः पर सरस्वती पाठशाला की आर्थिक स्थिति अच्छी न थी। पांचवा दर्जा पास करने के बाद अपने भाई के साथ मैं भी मैकडलन हाई स्कूल आ गया। उनका भाई, उनके जो भाई थे वो मैकडलन स्कूल में थे, इसलिए पाँचवीं कक्षा के बाद से वो भी मैकडलन स्कूल में चले गए। लेकिन सरस्वती पाठशाला के राष्ट्रीय होने के बाद दो वर्षों तक वहाँ के वातावरण ने मन पर एक अमिट छाप डाल दी थी। वैसा वातावरण वैसा वातावरण फिर न मिला। लेखक ये कह रहे हैं कि जब वो मैकडलन स्कूल में गए तो मैकडलन स्कूल में वैसा कहीं भी वातावरण नहीं था जब राष्ट्रीय पाठशाला में थी। राष्ट्रीय पाठशाला का जो वातावरण था वह कैसा था? एक तो स्वदेशी था, वहाँ पर ये चीज़ें आ गई थी कि स्वदेशी चीज़ों को विदेशी चीज़ों का बहिष्कार करना है और स्वदेशी चीज़ों को अपनाना है। लेकिन जब उसका नाम सरस्वती पाठशाला के हो गया, राष्ट्रीय होने के बाद दो वर्षों तक जो वहाँ का वातावरण था, उस चूँकि उसका नाम जब सरस्वती पाठशाला था और उसके बाद से उसका नाम बदल करके राष्ट्रीय पाठशाला हुआ, तो राष्ट्रीय पाठशाला होने के दो साल तक, दो वर्ष के बाद तक वहाँ का जो वातावरण था वो वैसा वातावरण लेखक को कहीं भी नहीं मिला। तो बच्चों, यह था आपका पाठ सरस्वती पाठशाला। तो आपने देखा इस पाठ में लेखक ने कैसे ब्रिटिश शासन की ओर हमें ले जाते हैं और हमें यह भी बताते हैं कि उस समय स्वदेशी जो अभियान था वो चरम सीमा पर था और लोगों ने कैसे विदेशी चीज़ों का बहिष्कार किया। धन्यवाद।